Hello class, I hope आप सभी ठीक हैं, हेल्दी हैं और घरों में सेफ हैं। क्लास प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि जब तक ज़रूरत ना हो घर से ना निकलें और कोशिश करें अपने माता-पिता को भी बाहर जाने से रोकें, स्पेशली अगर उन्होंने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाई है तो, क्योंकि फ़िलहाल का जो माहौल है ये बहुत ही ज़्यादा सीरियस है और हमें ज़रूरत है बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतने की। तो अपने घर में रहिए और सेफ़ रहिए। मेरी तरफ से जो कोशिश है वो आपकी क्लासेस के लिए इसी तरीके से लगी रहेगी। बस इतनी ही उम्मीद करता हूँ आप जो क्लासेस हैं वो रेगुलर बेसिस पर अटेंड करते रहिए और कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेकंड चैप्टर, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं हमने फर्स्ट चैप्टर जो है अपना कवर कर लिया था। तो हमारा सेकंड चैप्टर है is matter around us pure. क्या जो हमारे चारों तरफ का जो matter है क्या वो प्योर है? चलिए, वैसे आपको आइडिया है क्योंकि मैंने पहले भी आपको ऑफलाइन क्लासेस के अंदर बताया हुआ है, but still how do we जज whether milk, ghee, butter, salt, spices, minerals, juices, ये सारी चीज़ें जो हैं क्या ये प्योर आती हैं मार्केट से? नहीं, इनके अंदर कुछ ना कुछ मिक्सेस होता है। तो ये क्या मिक्स होता है इनके अंदर, चलिए देखते हैं। तो have you noticed ever that the word pure written on the packs of the consumable, यानी कि आपने देखा होगा कि हमारा जो आप सामान खरीद के लाते हैं उनके ऊपर लिखा होता है ये प्योर चीज़ है इसके अंदर, ठीक है। जैसे कि मदर डेयरी के अंदर देखोगे तो उसमें इंडिकेट होता है बहुत सारी चीज़ों के अंदर कि, अ, रिटर्न होता है पैक के ऊपर कि ये प्योर है। For ex-, uh, for a common person, एक आम आदमी के लिए जो अडल्ट्रेशन है ये ठीक है कि अगर, अ, दूध है तो हम मान लेंगे हाँ भाई प्योर है, लेकिन अगर एक साइंटिफिक, एक एज अ साइंट, अ, जो हम साइंस के स्टूडेंट हैं या फिर साइंटिफिक नज़रिए से देखते हैं तो उसमें जो है हमारे लिए डेफिनेशन थोड़ी सी बदल जाती है। एक्चुअली जितने भी हम प्योर सब्सटेंस बोलते हैं उनके अंदर जो है कुछ ना कुछ मिक्सचर होता है। जैसे कि अगर हम मिल्क की बात करें तो मिल्क के अंदर जो है हमारा वाटर होता है, फैट होता है, प्रोटीन होता है, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। When a scientist says that something is pure, जब कभी भी एक साइंटिस्ट कहता है कि ये प्योर है, उसका मतलब क्या होता है, जितने भी इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो सारे के सारे क्या हैं, सेम हैं, ठीक है। तो उनके अंदर किसी भी तरीके की केमिकली जो नेचर है उसका सेम रहेगा। उसके अंदर किसी भी तरीके की एटम्स के अंदर भी, यानी कि जो हमारे मॉलिक्यूल्स हैं वो सारे के सारे सेम रहेंगे, सेम ही रहेंगे। अब pure substance consist of a single type of particle, जो हमारा साइंटिफिक तौर पर जब हम कहेंगे तो प्योर कब कहेंगे, जब हमारे सारे सिंगल पार्टिकल्स एक ही टाइप के होते हैं, ठीक है।
In other words a substance is a pure form of water. ठीक है, मतलब क्या है यहाँ पर, a substance is a pure single form of water. As we look around, जब हम अपने चारों तरफ देखते हैं, we see that the matter around us exist in mixture. ज़्यादातर हमारे जो, चीज़ें आसपास हैं उनके अंदर क्या है, मिक्सचर होता है, कुछ ना कुछ दो या दो से अधिक चीज़ें मिली हुई होती हैं। For example water, mineral, soil, all are mixture. इन सभी ये जो हैं आपके मिक्सचर होते हैं। अब हम जो मिक्सचर है इसे कैटेगराइज करने की कोशिश करेंगे इस चैप्टर के अंदर। Fine, mixture constitute more than one kind of matter and we dissolve the sodium chloride. हम जो है सोडियम क्लोराइड को क्या करेंगे, सेपरेट करेंगे from the water by the physical process. Physical process के द्वारा कर सकते हैं क्या, चलिए देखते हैं। Evaporation, however the sodium chloride itself a pure, जो आपका सोडियम क्लोराइड होता है वो भी क्या होता है, एक प्योर होता है, pure substance and can not be separated the physical process. यानी कि जो हमारा प्योर सब्सटेंस होता है उसे हम फिजिकल प्रोसेस के द्वारा अलग नहीं कर सकते। By the physical process into its chemical constituent, यानी कि जो हम इसके जो फिजिकल, अ, ऊपर जो, अ, फिजिकल प्रोसेस अप्लाई कर रहे हैं उसके द्वारा जो इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं हम उन्हें अलग-अलग नहीं कर सकते। Fine. Similarly the sugar substance which contain only the one kind of pure matter and its composition is the same throughout. यानी कि जो आपका शुगर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो पूरे के पूरे होल जितना भी हमारा होता है कंपोजिशन उसके अंदर सेम ही रहते हैं। Fine. Soft drinks and soil are the single pure substances. जो आपके सॉफ्ट ड्रिंक होते हैं, सॉइल होते हैं, are not single pure substance. ये जो है सिंगल प्योर सब्सटेंस नहीं होते, इनके अंदर अलग-अलग वेरियस चीज़ें मिली होती हैं। अगर हम सॉफ्ट ड्रिंक की बात करें तो इसके अंदर क्या होता है, हमारा शुगर होता है, वाटर होता है, और फिर क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड होती है। ठीक है, सॉइल के अंदर बहुत सारे मिनरल्स होते हैं और वो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं सॉइल के अंदर। ठीक है, whatever the source of the pure substance may be, it will always, uh, it will always have the same characteristics properties. Therefore we can say that the mixture contain more than the one pure substance. तो हम कह सकते हैं जो हमारा मिक्सचर होता है उसमें एक से ज़्यादा टाइप के सब्सटेंस हमें मिलते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं टाइप ऑफ मिक्सचर। तो टाइप ऑफ मिक्सचर के लिए जो है हमने एक एक्टिविटी दी हुई है जिसमें हमने जो है, अ, अलग-अलग तीन ग्रुप बनाए हुए हैं, ए बी सी और डी, एक्चुअल में चार हैं। ठीक है, तो पहले वाले में क्या किया है हमने, a beaker containing the fifty M L of the water, जिसके अंदर फिफ्टी एम एल वाटर है, उसमें हमने एक स्पैचुला जो है कॉपर सल्फेट का दिया है ग्रुप ए को। ग्रुप बी को जो है वाटर के अंदर हमने दिया है copper sulphate powder in a beaker. Group C में क्या दिया है, different amount of copper sulphate, potassium permanganate, common salt, ये इस तरीके से दिया है मिक्स करके in a given composition to form a mixture, और सी और डी को रेस्पेक्टिवली दिया है। ठीक है, तो इसके बाद में हम देखेंगे ऑब्जर्वेशन में हमारा क्या-क्या निकल के आएगा एक्टिविटी के बाद में। तो ये जो एक्टिविटीज़ हैं इनका जो रिजल्ट है हम फाइनल में देखेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं। एक, अ, जो हमारा फिल्ट्रेशन प्रोसेस के द्वारा दिया हुआ है फिल्टर पेपर है, उसके ऊपर जो है हमने क्या किया है, ग्लास रॉड के द्वारा जो हमारा लिक्विड फनल है उसको जो है फिल्टर कर लिया है। लिक्विड फनल में से जो हमारा, अ, क्या था, हमारा बन के आया था एक जो सॉल्यूशन, उसको हमने सेपरेट कर लिया है। अब बात करते हैं सॉल्यूशन की। सॉल्यूशन क्या होता है? आज सॉल्यूशन जो होता है हमारा एक होमोजीनियस, एक सेकेंड, हाँ जी, तो जो हमारा सॉल्यूशन होता है वो क्या होता है हमारा एक होमोजीनियस। होमोजीनियस को मैंने आपने बताया था, आ, मैंने आपको बताया हुआ है कि होमो का मतलब होता है सेम, यानी कि पूरे सॉल्यूशन के अंदर उसकी जो मिलने की, आ, पोटेंशियल है, यानी कि मिक्स होने की जो पोटेंशियल है वो पूरा का पूरा सेम रहेगा। ऐसा नहीं है कि जो बॉटम में है वो, अ, वहाँ पर ज़्यादा टेस्ट करेगा, जो, अ, अपर साइड है वहाँ पर ज़्यादा टेस्ट करेगा, या फिर मिड है वहाँ पर ज़्यादा टेस्ट करेगा, ऐसा नहीं होगा। वो पूरे पूरे इक्वल ही जो है आपका सेम टेस्ट करेगा। होमोजीनियस का मतलब ये होता है। जैसे कि आप जो हैं जब स-, अ, नमक को मिलाते हैं पानी के अंदर तो वो होमोजीनियस सॉल्यूशन बनाता है, यानी कि वो जो हमारा सॉल्टी वाटर होगा वो पूरा का पूरा ही होगा। ऐसा नहीं है कि ऊपर जो है सॉल्टी नहीं है, बॉटम में सॉल्टी है। तो जब हमारा स-, सेम अमाउंट में पूरे सॉल्यूशन के अंदर मिक्स हो जाता है तो हम उसे होमोजीनियस मिक्सचर बोलते हैं। फाइन। मोर सब्सटेंस या you come across the various type of the solution in your daily life. आप जो हैं अपने डे-, डेली लाइफ के अंदर बहुत सारे सॉल्यूशन देखते हैं, जैसे आप लेमोनेड, सोडा वाटर, ये सारे के सारे जो हैं आपके सॉल्यूशन होते हैं। Usually we think that the solution and liquids are containing either the solid, liquid और गैस डिजॉल्व इन इट। तो हम ज़्यादातर सॉल्यूशन में क्या सोचते हैं कि जो हमारे क्या होते हैं, या तो सॉलिड होगा या लिक्विड होगा या फिर गैस होगा, वो डिजॉल्व होगा हमारे सॉल्यूशन के अंदर। Fine. But we can also have this solid, we can also have this solid solution. जैसे कि हम एलॉयज की बात करते हैं, यानी कि सॉलिड को सॉलिड में मिला देंगे। एंड गैसेस सॉल्यूशन, जैसे कि हमारा एयर जो है वो मिक्सचर होता है अलग-अलग गैसेस का। और इसके अलावा क्या है, in a solution there is a homogeneity geneity at the particle level, यानी कि ये होमोजेनिटी, अ, फिक्स होता है। जैसे हमने अभी होमोजीनियस मिक्सचर पढ़ा, ऐसे ही इनके अंदर जो है होमोजेनिटी होता है। तो होमोजेनिटी हमने देख लिया। फॉर एग्जांपल लेमोनेड जो है वो पूरा का पूरा जो सॉल्यूशन है उसमें सेम टेस्ट करता है, that so that the particle of sugar and salt evenly distribute in the solution, जो कि मैं आपको समझा चुका हूँ। इसके बाद में क्या है हमारा एलॉयज। एलॉय जो होता है वो मिक्सचर होता है हमारे दो और या दो से अधिक मेटल्स या फिर नॉन मेटल्स के साथ में जो हम मिलाते हैं और इन्हें वापस से सेपरेट नहीं किया जा सकता फिजिकल मेथड के द्वारा। बट स्टिल इन एलॉयज का जो considered as the mixture, because जो आपके एलॉयज होते हैं उन्हें मिक्सचर के तौर पर कंसीडर किया जाता है। इनके अंदर जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो वेरी करती हैं हमने किस कंपोजिशन में जो है हमारे मेटल्स या नॉन मेटल्स को मिक्स किया है। जैसे कि हमारा जो ब्रास होता है वो मिक्सचर होता है, थर्टी परसेंट उसके अंदर जिंक होता है और सेवेंटी परसेंट जो है कॉपर होता है। फाइन, आगे देखें हम तो आगे जो है इसे और कंप्लीट कर लेते हैं। Solution has a solvent and the solute and its, जो आपका सॉल्यूशन होता है इसके अंदर दो चीज़ें होंगी, सॉरी दो चीज़ें होंगी, एक तो आपका क्या होगा सॉल्वेंट होगा और एक सॉल्यूट होगा। अब आपने क्या याद रखना है, मैंने आपको पहले भी बहुत ही शॉर्ट ट्रिक बताई थी, जो कि आपका स्मॉल अमाउंट में होता है वो क्या होता है सॉल्यूट होता है, और जो आपका लार्जर अमाउंट में होता है वो आपका सॉल्वेंट होता है। अब थोड़ा सा अगर हम साइंटिफिक डेफिनेशन पर जाएँ तो क्या होगा हमारा, the component of the solution that dissolve the other component, यानी कि आपका वो कंपोनेंट सॉल्यूशन का जो कि दूसरे कंपोनेंट को अलाउ करता है खुद में मिलने के लिए, वो जनरली क्या कहलाता है आपका सॉल्वेंट कहलाता है। ठीक है, और ये लार्जर अमाउंट में रहता है। आगे क्या है, the compound of the solution that dissolve in the solvent, यानी कि सॉल्यूशन का वो कंपोनेंट जो कि आपका सॉल्वेंट के अंदर मिक्स होता है और ये लेसर क्वांटिटी में होता है, वो क्या कहलाएगा आपका सॉल्यूट। फाइन, अगर एग्जांपल्स की बात करें तो शुगर सॉल्यूशन और वाटर, शुगर और वाटर सॉल्यूशन के अंदर हम जो हैं देखते हैं तो हमारा जो शुगर है यहाँ पर क्या हो रहेगा, हमारा सॉल्यूट रहेगा, और जो वाटर है वो सॉल्वेंट रहेगा। अगर आयोडीन और अल्कोहल की बात करें तो हमारा टिंचर ऑफ आयोडीन बनकर तैयार हो जाता है। ये आपसे पूछा जाता है, आपसे पूछा जाता है what is the how tincture of iodine is prepared, तो आपका सॉल्यूशन किस किस का होता है टिंचर ऑफ आयोडीन में, एक सेकेंड, तो यहाँ पर देखिएगा ये वाला जो है, एक सेकेंड, ये तो ये जो है आपका आयोडीन और अल्कोहल को जो है इसे बोला जाता है tincture of iodine. As the solute जो है हमारा, जो हमारा आयोडीन है वो सॉलिड है होता है, सॉल्यूट रहेगा, और अल्कोहल लिक्विड है तो वो सॉल्वेंट रहेगा। ठीक है, एरिएटेड ड्रिंक्स के अंदर जो है हमारा soda water are rare and gas in liquid, यहाँ पर जो है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड वो सॉल्यूट रहेगा और जो वाटर है वो सॉल्वेंट रहेगा। एयर जो है होता है हमारा वो मिक्सचर होता है गैसेस का। तो यहाँ पर क्या है हमारा नाइट्रोजन जो है वो seventy eight percent, oxygen twenty one percent and the other gases are present in very less quantity. तो आप इनमें से बता सकते हैं कि हमारा कौन सा क्या रहेगा। फाइन, अगर हम नेक्स्ट देखें तो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉल्यूशन, ये हम देखेंगे हमने हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तो गाइज जैसे कि आप इन वीडियोस का फ़ायदा उठा रहे हैं, आप इन वीडियोस को share कीजिए ताकि वो स्टूडेंट जिनकी क्लासेस नहीं चल रही हैं वो भी इन वीडियोस को देखकर अपनी जो क्लासेस हैं उन्हें रेगुलर बेसिस पर ले सकें। फाइन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड डे।